दोस्तों, मेरा नाम mitra prakash है और ये मोदी सरकार में बड़ी हैसियत रखने वाले वकील, भारत के सबसे महंगे वकील harish salve हैं। सही सुन रहे हैं आप, मोदी सरकार में बड़ी हैसियत रखने वाले वकील harish salve हैं। इन्होंने बीते दिनों लंदन में तीसरी शादी की है अड़सठ साल की उम्र में। अब इन सारी बातों में से खबर का हिस्सा कोई नहीं है कि harish salve ने तीसरी शादी की, अड़सठ साल की उम्र में शादी की और harish salve मोदी सरकार में बड़ी हैसियत रखते हैं, ये सारे लोग मानते हैं। खबर ये है जिसे सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। खबर ऐसी ही है, harish salve ने जब लंदन में शादी की और पार्टी ऑर्गेनाइज की, उस पार्टी में lalit modi आया हुआ था। lalit modi वही शख्स है जो भारत का करोड़ों रुपया लेकर भाग गया है, जिसको भारत सरकार ने भगोड़ा घोषित कर दिया है। भारत का भगोड़ा lalit modi harish salve की शादी में उपस्थित था और एक और आदमी उपस्थित था, संजय राउत बताते हैं, शिवसेना के सांसद है, कि उस पार्टी में मोइन खान भी उपस्थित था, जिसको भारत की ईडी हजारों करोड़ के घोटाले के मामले में घूम रही है। अब अंदाजा लगाइए, अब मैं इनके बारे में आपको और harish salve के बारे में और बताता हूं। अब ये तस्वीर को गौर से देखिएगा। ये तस्वीर टाइम्स ऑफ इंडिया ने निकाली थी। ये तस्वीर में यहां देखिए harish salve की स्थिति। अब ये भारत के प्राइम मिनिस्टर, पूर्व राष्ट्रपति जिसकी अध्यक्षता जिस कमेटी की कर रहे हैं, उसमें harish salve भी एक सदस्य हैं, सीनियर सीनियर एडवोकेट। इसमें वन नेशन वन इलेक्शन, हालांकि अधीर रंजन चौधरी ने इसमें जाने से इनकार कर दिया है। दो दिन पहले हिंदुस्तान टाइम्स the Hindu में खबर छपी थी। वन नेशन वन इलेक्शन के पैनल मेंबर में harish salve का नाम है। harish salve कितने बड़े वकील हैं और कितनी हैसियत रखते हैं इस सरकार में, कितने बड़े आदमी हैं, उसका अंदाजा आपको यहीं से लग जाएगा। लेकिन इसी harish salve की शादी में lalit modi, भारत का भगौड़ा, बड़े आसानी से शैंपन की बोतल खोलता है, ठहाके लगाता है और चंद लोगों की ही पार्टी रहती है जिसमें भारत के नामी गिनामी उद्योगपति, नामी गिनामी लोग भी पहुंचे थे। अब लंदन में इस इस, इस, इस शादी में जब भगौड़ा lalit modi शैंपन खोलता है, शराब पीता है, बांटता है लोगों में, तो सोचिए उन भारतीयों पर क्या गुजर रही होगी जिससे प्रधानमंत्री ने यह वादा किया था। अब उस वादे की तरफ आपको मैं ले चलता हूं। अब यह वादा, पहले सारी चीजें बताऊंगा कि इनकी कितनी पत्नियां थीं, लेकिन पहले प्रधानमंत्री के इस वादे को समझने की कोशिश करिएगा। देखिए, प्रधानमंत्री ने नौ साल पहले, जब प्रधानमंत्री वो नौ से दस साल पहले जब ये प्रधानमंत्री नहीं थे, तब ये इन्हीं का यूट्यूब चैनल है। देखिए, नरेंद्र मोदी के सत्रह दशमलव दो मिलियन सब्सक्राइबर वाला चैनल है। मैंने इन्हीं के सब्सक्राइब किए हुए चैनल से वीडियो निकाला है। वीडियो कहिएगा तो मैं आपको लिंक में भेज दूंगा। लेकिन इस वीडियो में प्रधानमंत्री कहते हैं कि विदेशों में काला धन वापस लाएंगे। कहते हैं कहते हैं कि बीजेपी को अगर मौका मिला तो एक एक रुपया वापस लाएंगे, और इसी में पंद्रह लाख और बीस लाख रुपए वाली बात भी प्रधानमंत्री ने कही थी। अब समझने की कोशिश करिएगा, जो प्रधानमंत्री ये कहते हैं कि देश और विदेश में जो लोग बैठे हुए हैं उनका पैसा वापस लाएंगे, तमाम चीजें करेंगे, उसी के सरकार का सबसे करीबी वकील के शादी में भारत के भगौड़े पार्टियां मनाते हैं, शैंपेन की बोतलें खोलते हैं, जश्न मनाते हैं। अब ये कौन से सिक्के का कौन सा पहलू है, इसका जवाब सरकार को बड़ी प्रेस कॉन्फ्रेंस करके देना चाहिए। harish salve को उस कमेटी में रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, ये तो सरकार डिसाइड करेगी। लेकिन सरकार का एक बड़ा हिस्सा का बड़ा व्यक्ति अगर इस तरह की हरकत करता है तो इसका असर कितना बड़ा देश पे पड़ेगा, इसका अंदाजा आपको होगा। harish salve कोई मामूली व्यक्ति नहीं है, सरकार के एक बड़े हिस्से के बड़े व्यक्ति हैं। आप चलिए और बताता हूं आपको harish salve के बारे में। ये देखिए, ये harish salve की पहली पत्नी है मीनाक्षी साल्वे, ये इनकी पहली पत्नी है, अड़तीस साल इनसे इनका सा, साथ रहा। उसके बाद से ये दूसरी पत्नी है, इनका नाम है कैरोलिन साल्वे। अब ये दूसरी पत्नी आपको यहां दिख रही है, तीन साल इनके साथ रहे। और अब ये तीसरी पत्नी है जिनका नाम ट्रीना है, जिससे बीते दिनों शादी की, जिसमें भारत का भगोड़ा lalit modi पहुंचा था और एक मोइन खान पहुंचा था, जिसको भारत की ईडी हजारों करोड़ के घोटाले में खोज रही है। अब चलिए इनके बारे में हम कुछ आपको बता देते हैं कि harish salve आखिर है कौन। अब harish salve के बारे में आपको बताने की कोशिश करता हूं। harish salve भारत के सबसे महंगे वकील हैं, ये मैंने आपको शुरुआत में ही बता दिया था। दो हज़ार उन्नीस सौ निन्यानवे से दो हज़ार दो तक सॉलिसिटर जनरल रह चुके हैं harish salve. कितना महत्वपूर्ण पद होता है सॉलिसिटर जनरल, इसके बारे में आपको अंदाजा होगा। दो हज़ार चौदह में बीजेपी की सरकार के आने के बाद दो हज़ार पंद्रह में दो हज़ार पंद्रह में उन्हें पद्म विभूषण मिला था। पद्म विभूषण कोई मामूली पद नहीं होता है। harish salve जिसके शादी में भारत का भगोड़ा नाच रहा है, भारत का पैसा लिया हुआ व्यक्ति, भारत का चोर, चोर कहा जा सकता है, भारत से चुराया हुआ पैसा लेके लंदन में बसा lalit modi जिसकी शादी में नाच रहा है, वो harish salve पद्म विभूषण भी हैं। आप समझिएगा, उन्हें पद्म विभूषण भी मिला है। दो हज़ार पंद्रह में इनके harish salve के बाद बता रहा हूं, सलमान खान को जब सजा होनी थी hit run hit and run वाले केस में, तो उनको थोड़ी ही देर में जमानत जो दिलाई थी जिस तर्क ने, वो harish salve का तर्क था। harish salve ऐसे कहा जा सकता है कि अमीरों के वकील थे, लेकिन जब अमीरों के वकील लोग कहते हैं तो उन्होंने ये बात भी लोग बता देते हैं कि उन्होंने कुलभूषण का केस एक रुपए में लड़ा था। चलिए, भारत के सॉलिसिटर जनरल कि तीनों शादियों के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब चलिए इनके इनके बारे में ये भी बा, बात कही जाती है कि ये जो इनका घर है ये कुलीन पालन मार्ग पर आठ सौ गज का घर है जिसकी कीमत सौ करोड़ रुपए है। देश के बहुत महंगे वकील हैं। एक बार की फीस जो होती है एक पेशी की लगभग न्यूनतम साढ़े चार लाख रुपए और एक दिन का तीस लाख रुपए चार्ज करते हैं। ये इनके बारे में कुछ जानकारियां मैंने अलग अलग आर्टिकल से जुटाई थी, लेकिन आपको जाते जाते जो बातें मैं समझाना चाहता हूं वो इस तस्वीर के माध्यम से समझाना चाहता हूं। इस तस्वीर के माध्यम से कि ये harish salve हैं, ये one nation one election panel के मेंबर हैं, बहुत बड़ा मेंबर है जिसकी अध्यक्षता राष्ट्रपति, भारत के पूर्व राष्ट्रपति खुद कह रहे हैं, जिसमें अमित शाह हैं, अधीर रंजन चौधरी ने मना कर दिया है, जिसमें गुलाम नबी आजाद जैसे लोग हैं। अब आप समझने की कोशिश करिएगा, यही harish salve हैं जिनके जिन्होंने तीसरी शादी की है। लेकिन जिस तस्वीर पे मैं चर्चा करना चाहता हूं यही वो तस्वीर है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की। नरेंद्र मोदी ही कहते हैं ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, विदेशों से वापस लाऊंगा पैसा, ये तमाम चीजें करूंगा। अब उन्हीं के सरकार के करीबी वकील जिनका नाम harish salve है, जिन्होंने तीसरी शादी की है, जो पद्म विभूषण है, जिन्होंने पद्म जिन्हें पद्म विभूषण मिला है, पद्म भूषण मिला है जिन्हें, और वो पद्म भूषण मिलने के बाद भी भारत के भगौड़े भारत के भगौड़े lalit modi को अपने शादी में बुलाते हैं, भारत के भगौड़े मोइन खान को अपनी पार्टी में बुलाते हैं, उनसे शैंपेन खुलवाते हैं। अब सोचिए, भारत का सारा पैसा भारत के वकील, भारत के लोगों से वकील, आखिर भारत के ही सबसे अमीर वकील हैं, यानी भारत के लोग ही उन्हें पैसा देते हैं, भारत में ही उन्होंने नाम कमाया है, जो किया है भारत में किया, भले लंदन में जाके रह रहे हों। लेकिन अंदाजा लगाइए कि उन भारतीयों पे क्या गुजर रही होगी जिनका पैसा लेके lalit modi भागा है, और उस प्रधानमंत्री के बयान पर लोग कैसे भरोसा कर लें कि वो भारत जो पैसा विदेशों में चला गया है वो वहां से ले आएंगे, जब उन्हीं के सरकार के करीबी वकील के पार्टी में भारत के भगोड़े शैंपेन खोल रहे हैं, डांस कर रहे हैं। और तो और सबसे महत्वपूर्ण बात है कि वो व्यक्ति पद्म भूषण से सम्मानित है दो हज़ार पंद्रह में। फिलहाल इस वीडियो को आप किस नज़र से देखते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। चैनल पे नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबा दीजिएगा। आपको आर्थिक समर्थन की हमें आपके आर्थिक समर्थन की हमें ज़रूरत होती है, इसलिए नीचे नंबर चल रहा है, अगर आप हमारा आर्थिक समर्थन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर हमारा आर्थिक समर्थन भी कर सकते हैं। अपना बेहद ख्याल रखिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।